हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी? सो गाइस, आज की ये शानदार वीडियो आप लोगों के लिए, आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि वर्ब की सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म को हम लोग कैसे याद रखेंगे एक छोटे से ट्रिक से, यानी कि एक छोटे से रूल से। बहुत सारे बच्चों को अक्सर इसमें मैंने कंफ्यूज होते हुए देखा है, लेकिन अगर आप इन ट्रिक्स को फॉलो करेंगे तो डेफिनेटली आपकी ये कंफ्यूजन दूर हो जाएगी। सो दोस्तों, हम लोग बात करते हैं आज ऐसी ही कुछ Verbs की जिनकी सेकंड और थर्ड फॉर्म बनाने में बच्चों को अक्सर कंफ्यूजन होती है। देखिए बच्चों, नॉर्मली क्या होता है कि वर्ब का जो डिवीजन है, यानी कि जो मेन वर्ब है हमारी, उसको हम लोग थ्री सेक्शन में डिवीजन करते हैं। मतलब थ्री सेक्शन से मतलब बच्चों, जैसे कि आप लोग कह सकते हैं कि यहां पर हम लोग बदलते हैं इसको, पहले तो बोलते हैं इसको वीक वर्ब। पहला जो इसका फॉर्म है उसको मैंने रखा वीक वर्ब में, दूसरा जो रखा मैंने वेरी वीक वर्ब में, और तीसरा जो रखा वो रखा स्ट्रॉन्ग वर्ब में। तो ये तीन तरह की Verbs को हम लोग अपने साथ में रखते हैं, weak verb, very weak verb और स्ट्रॉन्ग वर्ब। तो ये तीन फॉर्मेशन वर्ब की आपको समझनी होंगी, उसके बाद आप लोग इसके मेथड को समझ पाएंगे। बच्चों, जो वीक वर्ब है हमारी, जिनको हम लोग वीक वर्ब बोल देते हैं, इंग्लिश ग्रामर में बच्चों वीक वर्ब बोलते हैं उन Verbs को जिनके साथ में नॉर्मली हम लोग ईडी लगा करके ईडी लगा करके सेकंड या थर्ड फॉर्म बना दिया करते हैं। इंग्लिश ग्रामर की 80% से ऊपर वर्ब हमारी ईडी लगा करके सेकंड या थर्ड फॉर्म में बन जाती हैं, यानी कि 80% काम हमारा ईडी से ही चल जाते हैं। जिस वर्ब के सेकंड फॉर्म में ईडी लग जाएगा उसके थर्ड फॉर्म में भी ईडी ही लगेगा, उसी से आपको काम चलाना है। आपने कहा प्ले, फिर आपने कहा प्लेड, फिर आपने कहा प्लेड, तो ये आपकी सेकंड और थर्ड फॉर्म बनी है। क्या लगा करके बच्चों? ईडी लगा करके। ईडी लगाने से हमारी सेकंड और थर्ड फॉर्म जनरली तैयार हो जाती है, इनको बोलते हैं वीक वर्ब। उसके बाद जो हमारी आती है बच्चों, वो आती है very weak verb. Very weak verb के अंदर बच्चों वो Verbs आती हैं जिनका first second third form change ही नहीं होता है, यानी कि ये वो Verbs हैं जिनकी तीनों फॉर्मेशन सेम रहती हैं। हालांकि ऐसी Verbs की संख्या बहुत ज्यादा नहीं है, सिर्फ 18 Verbs ऐसी हैं जिनकी संख्या ये है बच्चों, यानी कि सिर्फ 18 वर्ब ऐसी हैं जो फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों फॉर्म में सेम रहती है। जैसे कि मैं आपसे कहने लगूं कि cut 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 cut, तीनों Verbs इसकी सेम रहेंगी। आपने कहा पुट पुट पुट, तो तीनों फॉर्म इसकी सेम रहने वाली है। शट शट शट, तीनों फॉर्म इसकी सेम रहने वाली है बच्चों, शट शट शट। फिर आपने कहा हिट हिट हिट, तो ये वो Verbs हैं जिनकी फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों फॉर्म रहती हैं सेम, इनको बोलते हैं बच्चों वेरी वीक Verbs. सो ये दो तरह की वर्ब आपने समझ ली।
वीक वर्ब और very weak verb. Weak verbs वो जिनमें आप लोग जनरली ईडी लगा करके सेकंड या थर्ड फॉर्म बना दिया करते हैं। वेरी वीक वर्ब वो जिनमें हम लोग कुछ भी नहीं करते हैं, उनका सेकंड थर्ड फॉर्म वो खुद ही होते हैं, यानी कि उनके तीनों फॉर्म हमारे सेम रहते हैं, फर्स्ट फॉर्म भी, सेकंड फॉर्म भी और थर्ड फॉर्म भी। अब बच्चों हम लोग बात करते हैं उस वर्ब की जिसके साथ में अक्सर हमें प्रॉब्लम होती है, उनको बोलते हैं बच्चों स्ट्रॉन्ग वर्ब, यानी कि उनकी सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म याद करना हमारे लिए एक जंजाल बना हुआ है। बच्चों स्ट्रॉन्ग वर्ब के अंदर हमारी बहुत सारी Verbs आती हैं, इनकी कोई लिमिट तो खैर नहीं है बच्चों, लेकिन मैं आपको एक छोटी सी ट्रिक बताने वाला हूं जिससे आपका काम थोड़ा सा आसान हो जाएगा। बच्चों आप ध्यान दीजिएगा, जब भी किसी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आपका आ जाए आई, जब भी किसी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आपका आ जाए आई, जैसे कि मैंने कहा सिंग, यहां पर सिंग में आपका आई आ गया है, तो सेकंड फॉर्म में डेफिनेटली आएगा ए और थर्ड फॉर्म में डेफिनेटली आएगा आपका यू। अगर फर्स्ट फॉर्म में आपका आई आ रहा है तो सेकंड फॉर्म में आएगा आपका ए और थर्ड फॉर्म में आपका आएगा यू। जैसे कि आपने कहा सिंग, इसी को पकड़ ले हम लोग, सिंग सिंग संग, सिंपल सा फंडा है, सिंग सिंग संग। आपने कहा ड्रिंक ड्रिंक ड्रंक, ये आपका एक सिंपल सा फंडा जो आपको फॉलो करना होगा, I A U, I A U. आपने कहा सिंक, सिंक माने डूबना, सिंक और संक। तो ये बच्चों एक बहुत छोटे ट्रिक उन Verbs के लिए जिनके आखिर जिनके बीच में आ रहा है आपका आई। अगर आई आ रहा है तो आप आई को ए और फिर ए को यू बना देंगे, सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म आपकी तैयार हो जाएगी। अब जरा इसी तरह से आप लोग दूसरी वर्ब देखेगा, उस वर्ब के लिए जिसमें आपका आ रहा है ईयर, यानी कि कान, आपका ये जो ईयर आ रहा है फर्स्ट फॉर्म में अगर आपका आ रहा है ईयर, सेकंड फॉर्म में आपका आएगा ओ आर ई और, थर्ड फॉर्म में आपका आ जाएगा ओ आर एन। तो ये बहुत सिंपल सा फंडा है। अगर फर्स्ट फॉर्म में आपका आ रहा है ईयर यानी कि ई ए आर, तो सेकंड फॉर्म में आपका आएगा O R E, third form में आपका आएगा O R N. So guys जैसे कि आपने कहा वियर, सेकंड फॉर्म हो जाएगी वोर, थर्ड फॉर्म हो जाएगी वोर्न, वियर वोर वोर्न। तो गाइस आपने कहा टीयर, टीयर माने फाड़ना, टीयर माने फाड़ना, तो सेकंड फॉर्म हो जाएगी टोर और थर्ड फॉर्म हो जाएगी टोर्न। सो गाइस ये थी कुछ वो ट्रिक्स जो आपके और काम आएंगे। ऐसे ही और भी बहुत सारे ट्रिक्स हैं सेकंड फॉर्म को थर्ड फॉर्म बनाने, सॉरी फर्स्ट फॉर्म को सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म बनाने की। उनको मिलते हैं हमसे नेक्स्ट वीडियो में। फिलहाल बच्चों इतने ही वीडियो आपके लिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.